तो कई बार हमारे पास Excel में बहुत सारा डाटा रहता है, हम इसको इस डायरेक्शन में तो शॉर्ट कर सकते हैं, मतलब ऊपर से नीचे या नीचे से ऊपर, लेकिन अगर हमें डाटा शॉर्ट करना है कॉलम वाइज, जैसे ये उन्नीस सौ अस्सी, दो हज़ार एक, दो हज़ार सत्रह है, मैं चाहता हूँ कि ये उन्नीस सौ अस्सी यहाँ पे आ जाए और दो हज़ार पचास इधर चला जाए, तो हम इसको कैसे शॉर्ट करेंगे? तो इस डाटा को भी शॉर्ट करना बहुत आसान है। तो इसके लिए मैं इसको एक बार कॉपी करता हूँ। इसका आधा तरीका तो है कि एक एक फाइल को आप कॉपी करके फिर पेस्ट करते रहिए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं करना है। मैंने इसको कॉपी किया और इसके पास ही मैंने इसको पेस्ट किया, लेकिन पेस्ट करते समय मैंने इसके ऊपर क्लिक किया ट्रांसपोज, तो ये कुछ इस तरीके का बन गया है ट्रांसपोज। और फिर इसके आगे इसको यहाँ पे कॉपी नहीं करते इस सीध में, इसको मैं नीचे कॉपी करता हूँ इसके ऐसे ट्रांसपोज, या एक रो आगे छोड़ देते हैं और यहाँ पे इसको पेस्ट करते हैं ट्रांसपोज। अब इसके आगे मैं नंबर्स लिखता हूँ, एक दो, एक नंबर रिप्रेजेंट करता है सबसे बड़ी क्लास को, और नंबर लिखने के बाद राइट क्लिक करिए, इसको करिए शॉर्ट। हमें चाहिए लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट, क्लिक करिए और क्लिक कर दीजिए एक्सपेंड the selection और शॉर्ट, तो ये सब डाटा आपका शॉर्ट हो गया। अब इस एक दो तीन चार की फिर से ज़रूरत नहीं है तो इसको डिलीट करिए, और अब इस डाटा को फिर से सिलेक्ट करिए, फिर से कॉपी और फिर से पेस्ट कर दीजिए ऐसे ट्रांसपोज। तो आप देखेंगे कि ये पूरा डाटा शॉर्ट हो गया है। आप इसको क्रॉस चेक भी कर सकते हैं। तो इसको मैं डिलीट करता हूँ और इस क्लास को मैं कुछ समय के लिए इसी के नीचे लेके जाता हूँ यहीं पे। तो आप देखिए कि उन्नीस सौ अस्सी में जीरो पॉइंट दस से शुरू होके पाँच पॉइंट तेरह पे ख़त्म हुआ, यहाँ पे भी ठीक ऐसा ही है। दो हज़ार एक में टू पॉइंट सेवेंटी नाइन से शुरू होके सिक्सटी थ्री के ऊपर है, यहाँ पे भी ऐसा ही है। और दो हज़ार पचास में एक पॉइंट आठ से फोर्टी वन और वन फोर्टी। तो ये कुछ ही सेकंड में ये डाटा आपका शॉर्ट हो गया। अगर आप इसको मैनुअली कर दे तो इसको शॉर्ट करने के लिए आपको काफ़ी समय लगता है। इसके लिए कोई टूल नहीं है, एक छोटा सा ट्रिक है। तो उम्मीद है आप लोग जान गए होंगे कि बड़े बड़े काम बहुत आसानी से भी शॉर्ट किए जा सकते हैं, बस थोड़ा सा एक ट्रिक चाहिए हमें।